नमस्कार दोस्तों, Majha Technical चैनल में आप लोग का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि काफ़ी सारे ऐसे यूट्यूबर हैं जो अपने यूट्यूब चैनल पे जाके वीडियो अपलोड करते हैं। उस वीडियो का व्यू भी अच्छा खासा चलता है, लेकिन अचानक उसका व्यू उठना वहाँ पे स्टॉप हो जाता है, यानी कि बंद हो जाता है। आखिर क्या कारण है कि कोई भी वीडियो जब यूट्यूब पे चलते रहता है और उसके बाद धीरे धीरे उसका जो व्यू है वो वहाँ पे स्टॉप हो जाता है, वो आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले देखिए, मेरा एक दूसरा चैनल है जो कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे भव्याश्री न्यूज करके है, और यहाँ पे हम एक वीडियो अपलोड किए हुए थे जिसमें वीडियो का टाइटल ये था कि दो भाई वहाँ पे सुसाइड कर लिए हुआ था। अब ये वीडियो काफ़ी अच्छा खासा बेहतर चल रहा था, यानी कि आप समझ सकते हैं कि तीन दिन में इस वीडियो पे सिर्फ और सिर्फ साठ हज़ार व्यू उठा था। इसका मतलब आप इस वीडियो का रेशियो आप समझ सकते हैं। पहला दिन जो है इस पर सिर्फ और सिर्फ पाँच हज़ार व्यू था, दूसरा दिन पैंतीस हज़ार हुआ और तीसरा दिन साठ हज़ार हुआ, यानी कि इस वीडियो का आप स्पीड देखिए कितना तेजी से बढ़ रहा था। लेकिन अचानक चौथे दिन ही इस वीडियो को यूट्यूब के द्वारा डिलीट कर दिया गया। आखिर रीजन क्या था डिलीट करने का? तो यूट्यूब की तरफ से ये बताया गया कि ये एक हार्मफुल कंटेंट है, इसलिए इस वीडियो को हम डिलीट कर दे रहे हैं। उसके बाद फिर से यूट्यूब के ऑफिशियली टीम में इसको रिक्वेस्ट करके भेजा गया, जिसके बाद इस वीडियो को रिकवर तो कर दिया गया, यानी कि फिर से वहाँ पे आपके चैनल पे पब्लिश किया गया, लेकिन उसमें एक वहाँ पे लेकुना ये लगा दिया गया कि उस वीडियो पे 18 प्लस कंटेंट लगा दिया गया। अब 18 प्लस कंटेंट होने का कारण है कि आप वही व्यक्ति उस वीडियो को देख सकते हैं। जैसे ही आप उस वीडियो पे जाके आज के डेट में आप क्लिक करेंगे, वहाँ पे साइन इन करने का ऑप्शन मिलेगा। अब आप सोच सकते हैं 100 व्यक्ति अगर आपके वीडियो को ओपन करता है और उस वीडियो पे अगर साइन इन करने का ऑप्शन मांग रहा है तो 100 में से मुश्किल से दो भी व्यक्ति ऐसा नहीं मिलेगा जो उस वीडियो को साइन इन करके देखेगा। 98% व्यक्ति वहीं से वापस हो जाता है। यही कारण है कि ये अच्छा खासा चलने वाला वीडियो भी अचानक से बंद हो गया और इसका व्यू आज के डेट में पूरी तरीके से रोक दिया गया है। अब हो सकता है रीजन आपके साथ क्या है वो हम नहीं जानते हैं, आपका वीडियो किस तरीके का है और उसका व्यू कितना दिन में स्टॉप किया गया है, लेकिन किस कारण से स्टॉप होता है वो चलिए हम आपको बता देते हैं। तो सबसे पहले यूट्यूब पे कोई भी वीडियो आप अपलोड करते हैं तो दो ही तरीके का जो है यूट्यूब पे वीडियो अपलोड होता है और वही दो तरीके से वीडियो जो है यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे वहाँ पे ग्रो करता है। ग्रो करने का सिस्टम क्या होता है कि एक यूट्यूब पे वो वीडियो होता है जो वहाँ पे हमेशा के लिए सर्चेबल हो जाता है। जैसे बाय the way हम एक वीडियो बना के डाल देते हैं कि how to earn money from YouTube channel, यानी कि यूट्यूब चैनल से पैसा कैसे कमाते हैं, या फिर यूट्यूब चैनल कैसे बनाते हैं, या फिर एडसेंस अकाउंट क्रिएट कैसे करते हैं। ध्यान रखिए ये सब वीडियो का कंटेंट ऐसा है कि जो आज आप वीडियो बना के डाल दे रहे हैं तो ये वीडियो हमेशा के लिए चलेगा ही चलेगा। जब भी व्यक्ति यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे जाके सर्च करेगा तो हो सकता है बीच में आपका भी वीडियो वहां पे दिखाया जाएगा और इस तरीके से वो व्यूअर्स जो है आपके भी वीडियो को जाकर देख लेता है। तो इसको कहा जाता है नॉन स्टॉप, यानी कि इस तरीके का सर्चेबल वीडियो कभी भी यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे रुकता नहीं है। लेकिन आप एक पॉइंट लीजिए, जिस वीडियो का जिक्र हम आपको किए हैं कि दो भाई जो है सुसाइड कर दिया, या फिर कोई वीडियो वायरल हो जाता है, किसी न्यूज को आप वायरल होते हुए देखते होंगे, या फिर किसी भी न्यूज पे अगर आप वीडियो करते हैं तो ध्यान रखिए किसी भी न्यूज का एक समय जो है वो लिमिट हो जाता है। अब आज कोई घटना घटित होता है तो उस घटना को ज़्यादा से ज़्यादा लोग चार दिन, पाँच दिन या फिर एक सप्ताह तक उस वीडियो को देख सकते हैं। लेकिन उसके बाद क्या होता है, एक नया घटना आ जाता है तो जो पहले का घटना होता है वो कहीं ना कहीं यूट्यूब पे विलुप्त हो जाता है। यही कारण है कि आप यूट्यूब पे अक्सर क्रिएटर्स को देखेंगे इसी दो कैटेगरी में जो है वहाँ पे वीडियो अपलोड किया जाता है। एक तो वहाँ पे नॉन स्टॉप होता है जो हमेशा के लिए सर्चेबल ही होता है, हो सकता है उसका जो स्पीड हो वो स्लो ज़रूर हो या फिर स्पीड धीरे धीरे उसका बढ़ता चला जाता है, लेकिन जो नॉन स्टॉप वीडियो होता है उसमें कहीं भी आपको रुकावट नहीं आएगा। लेकिन आपका वीडियो का जो व्यू स्टॉप कर दिया गया है तो उसमें आप यही देखेंगे अक्सर कि हो सकता है वो वीडियो उस कंटेंट पे आधारित होगा जो कंटेंट कभी ना कभी वायरल होगा या फिर उस समय वो न्यूज ज़्यादा चल गया होगा। अब चलिए ये दो पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा कि यूट्यूब पे इसी दो कंटेंट को लेकर जो है यूट्यूब वीडियो का व्यू स्टॉप कर दिया जाता है। लेकिन हम यहाँ पे ये समझते हैं कि नहीं, मेरा वीडियो यूट्यूब सर्चेबल है, यानी कि हम वैसे कंटेंट पे वीडियो बनाए हैं जो हमेशा व्यक्ति जाकर यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे उस नाम से सर्च करते ही करते हैं। मेरा वीडियो वहाँ पे अच्छा खासा चल रहा था, लेकिन अचानक आज के डेट में यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे स्टॉप कर देने का कारण क्या है? क्या कारण है कि वहाँ व्यूअर्स नहीं पहुँच पा रहे, मेरे वीडियो को पब्लिक देख नहीं पा रहे, उस वीडियो का व्यू इंक्रीज नहीं हो पा रहा है। इसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे चाहे कितना भी बड़े से बड़े क्रिएटर्स का वीडियो आप देख लीजिए, हम छोटे क्रिएटर्स की बात नहीं कर रहे हैं, यूट्यूब पे जो भी बड़े बड़े यूट्यूबर लोग हैं उसके भी वीडियो की अगर बात करें तो हर यूट्यूब वीडियो का एक टाइम लिमिट होता है। हमेशा ध्यान दीजिए, कोई भी वीडियो उतना ही चल पाएगा जब उसका लिमिट समाप्त हो जाता है तो वो वीडियो ऑटोमेटिक वहाँ पे ख़त्म हो जाता है। ख़त्म होने का मतलब है कि उस पर जो व्यू इंक्रीज होना है वो इंक्रीज वहाँ पे स्टॉप हो जाता है। आप आज के डेट में जाकर बड़े बड़े यूट्यूबर का आप पुराना वीडियो देख लीजिए, चार साल पाँच साल पहले का आप वीडियो देख लीजिए और उसको एक महीना बाद भी देखेंगे तब भी उस पर व्यू उतना ही दिखाता है। तो यूट्यूब का ये रूल और रेगुलेशन ही है कि आपका वीडियो एक समय सीमा तक जो है वहाँ पे अच्छा खासा चलता है और उसके बाद उस वीडियो का टाइम जो है वहाँ पे समाप्त हो ही जाता है। अब उस स्थिति में अगर आप उस वीडियो को फिर से आप चलाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि जो वीडियो का वहाँ पे व्यू कहीं ना कहीं आपका अच्छा खासा चल रहा था आज के डेट में स्टॉप हो गया है, तो उस वीडियो को फिर से आपको चलाने के लिए वहाँ पे आपको एक ट्रिक अपनाना पड़ेगा। और ट्रिक क्या अपनाना पड़ेगा कि उस वीडियो का जाकर आप थंबनेल चेंज कर दीजिए। जो थंबनेल आप पहले लगाए हुए थे उस थंबनेल को आप चेंज कर दीजिए, या फिर टाइटल ही आप वहाँ से चेंज कर दीजिए और डिस्क्रिप्शन में जाके कुछ परिवर्तन कर दीजिए। टैग्स को आप चाहेंगे तो टैग्स भी थोड़ा आप वहाँ पे बदल सकते हैं।
यानी कि उस वीडियो का टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन और थंबनेल जो है चेंज कर दीजिए तो थोड़ा उस वीडियो में स्पीड जरूर आ जाएगा और थोड़ा व्यू आगे आपको जरूर मिल जाएगा, लेकिन वो भी उसका गारंटी नहीं है। लेकिन कुल ले दे के एक ही यहाँ पे सवाल बनता है कि हर यूट्यूब वीडियो का एक वहाँ पे समय सीमा होता है जिस समय वो वीडियो चल जाता है। कई बार आप देखते हैं कि youtube creators जिस समय अपने चैनल पे वीडियो को अपलोड करते हैं वो वीडियो काफ़ी दिन तक नहीं चल पाता है, दो दो महीना तीन तीन महीना वो वीडियो जो है वहाँ पे पड़ा हुआ रहता है। अगर हम अपने चैनल की बात करें तो ऐसे वीडियो को हम देखे हुए हैं जहाँ पे तीन तीन महीना देखे कि वो वीडियो बिल्कुल वहाँ पे स्टॉप पड़ा हुआ है, चार या पाँच व्यू उसका पड़ा हुआ है, लेकिन अचानक उसका तीन महीना बाद देखते हैं तो उस पर हज़ारों व्यू वहाँ पे आ चुका है। इसका मतलब क्या है कि वीडियो कब कहाँ चल जाएगा, किस समय चलेगा यूट्यूब पे, ये कोई नहीं जानता है। तीन साल पहले का वीडियो जो है अचानक यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे वायरल होना शुरू हो जाता है। इसलिए एक वीडियो का समय सीमा जरूर वहाँ पे है कि जिस समय सीमा में चलने के बाद वो वीडियो का ऑटोमेटिक व्यू वहाँ पे समाप्त हो जाता है। तो अगर आपके साथ भी इस तरीके का हुआ है और चाहते हैं कि जो आपका यूट्यूब वीडियो पे पहले अच्छा खासा व्यू उठ रहा था, आज के डेट में कहीं ना कहीं वो व्यू आपका अगर स्टॉप हो गया और फिर से आप चाहते हैं कि वो व्यू मेरा इंक्रीज हो, तो आपको देखना एक ही पड़ेगा कि अगर वो सर्चेबल वीडियो है, नॉन सर्चेबल वाले वीडियो को हटा दीजिए, क्योंकि अगर कोई मुद्दा होगा, कोई न्यूज होगा तो न्यूज जिस समय घटना घटता है उसी समय चलता है, उसके बाद में जो है ऑटोमेटिक वो न्यूज नहीं चलता है। तो उस पर आप कुछ भी कर लेंगे, कुछ भी थंबनेल या टाइटल डिस्क्रिप्शन आप चेंज करेंगे उस पर कुछ नहीं होगा। लेकिन अगर आपका वीडियो सर्चेबल है तो उसको अगर आप फिर से वहाँ पे चलाना चाहते हैं तो ये काम आप वहाँ पे जरूर कर सकते हैं कि टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन और थंबनेल आप बदल के एक बार देख लीजिए, हो सकता है वो वीडियो जो है फिर से वहाँ पे चलना शुरू कर दे। लेकिन एक वीडियो का जो हम पहले ही बता दिए हैं कि यूट्यूब पे एक समय सीमा है, वो समय सीमा तक यूट्यूब वीडियो वहाँ पे चलता है और उसके बाद ऑटोमेटिक वो जो वीडियो है वहाँ पे चलना बंद हो जाता है और उसका व्यू जो है कहीं ना कहीं वहीं पे स्टॉप हो जाता है।